हेलो फ्रेंड्स दिस इस भुपेंदर सिंग महरा टीच मी डेली के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि पेटियम से मोबाइल रिचार्ज बिल पेमेंट और ऑनलाइन बुकिंग कैसे करते हैं इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पेटियम क्या है पेटियम में अकाउंट कैसे बनाते हैं और पेटियम को इस्तेमाल करने के क्या फायदे हैं अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अभी सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब बटन आपको इस वीडियो में कहीं पर मिल जाएगा इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इस चैनल में हम technology और education related रोज नहीं नहीं वीडियो अप्लोड करते रहते हैं जो कि हर किसी के लिए helpful होते हैं इसलिए हमारा चैनल जरूर से सब्सक्राइब कर लें तो चलिए इस वीडियो में आते हैं और जानते हैं कि Paytm से mobile recharge, bill payment और online booking कैसे करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना Paytm F खोलना है यहाँ पर देखे recharge और pay for का section है यहाँ पर से आप अपना prepared mobile, postpaid mobile, electricity build, DTS recharge, college की fees, metro के लिए pay कर सकते हैं इसके साथ यह आप broadband, landline, data card, gas, insurance, water, petrol और dairy product के लिए भी यहाँ पर से आप recharge या फिर pay कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि Paytm से mobile recharge कैसे करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर देखिए prepared mobile और postpaid mobile दो options हैं आप जिसमें भी recharge करना चाहते हैं उसे यहाँ पर से choose कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि prepared mobile में कैसे recharge करते हैं तो उसके लिए आपको mobile prepared में क्लिक करना है यहाँ पर से आपको mobile number डालना है आप यहाँ पर क्लिक करके भी अपने phone के किसी भी contact को यहाँ पर से choose कर सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर अपना mobile number डाल देता हूँ तो यहाँ पर देखिए mobile number डालते ही इसने यह बता दिया यहाँ पर से आपको amount भरना है आप यहाँ पर से browse plans में क्लिक करके जो भी आपके लिए best plans हैं आप यहाँ पर से choose कर सकते हैं यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह देखिए best offers हैं फुल टॉक टाइम offers हैं 3G, 4G data plans हैं, 2G data plans हैं, top up plans हैं, special recharges हैं, roaming plans हैं आप इन में से किसी को भी यहाँ पर से directly choose कर सकते हैं तो चले मैं अभी यहाँ पर 10 रुपे का recharge करके आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि इससे कैसे recharge होता है तो उसके लिए मैं यहाँ पर click करूंगा तो यह देखिए amount यहाँ पर आ चुका है अब इसके बाद आपको proceed to recharge पर click करने इससे proceed करने से पहले आप यहाँ पर देखिए कुछ प्रोमो कोड दिये हुए हैं आप इन प्रोमो कोड का यूज करके gift या फिर कुछ इसमें छूट पा सकते हैं जो भी आपको सबसे बढ़िया प्रोमो कोड लगे उससे आप यहाँ पर से देख लें इसके बाद आपको क्या करने हैं आपको यहाँ पर से proceed to recharge पर click कर देना है अब यहाँ पर देखिए have a promo code क्या आपके पास कोई प्रोमो कोड है तो अगर है तो यहाँ पर आप click कर देंगे और यहाँ पर से promo code enter कर देंगे तो चलिए मैं एक प्रोमो कोड यहाँ पर डाल देता हूँ प्रोमो कोड डालते हैं यहाँ पर अपलाई पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिए Thank you for participating in Lucky 7 Contest तो आपने इसके बाद Proceed to Pay पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर देखिए मेरे Cards पहले से Save है तो अगर आप पहली बार Paytm से Recharge या फिर Bill Pay कर रहे हैं तो आपको Debit Card, Credit Card, Net Banking या फिर ATM Card इनमे से Select करना है जो भी आप Use करना चाहें तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि Debit Card से कैसे Pay करते हैं तो Debit Card में क्लिक करा Debit Card यानि आपका ATM तो यहाँ पर देखें सबसे पहले आपको अपना Card Number डालने हैं इसके बाद Month और Year डालने हैं Last में आपको CVV Number डालने हैं यह सारी Details आपको आपके Card में मिल जाएंगी CVV Number आपके Card के पीछे एक White Patti आपको मिलेगी वहाँ पर 3 डिजिट का Number लिखा होगा है वही होता है CVV Number तो यह देखें मैंने सारी Details फिल कर ली हैं अब यहाँ पर देखें एक टिक लगा हुआ है कि Save this Card for Faster Checkout यानि आप इस Card के Details को Save कर सकते हैं जिससे आपको बार-बार अपने Card की Details यहाँ पर फिल नहीं करनी पड़ेगी सिर्फ आप CVV Number से ही इसमें अगली बार से Pay करने लग जाएंगे तो उसके लिए आपको इसे टिक रहने देना है अगर आप नहीं चाते हैं तो आप इसे हटा भी सकते हैं आप इसमें अपने Card की Details को बिल्कुल Save रख सकते हैं देखिए इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि बिना OTP Number के कोई भी Transaction नहीं हो सकता तो चलिए हम इसमें इसे Save रखे रहते हैं और इसके बाद Pay नाव पर क्लिक कर दिया अब इसके बाद आपके पास एक One Time Password आएगा आपने उसे यहाँ पर डालने है तो OTP डालते ही आपने यहाँ पर देखिए Submit का बटन है यहाँ पर क्लिक कर देने है अगर आपके पास OTP किसी कारण वस नहीं आपाता है तो आपने यहाँ पर Click Here में क्लिक कर देने है जिससे आपके पास दोबारा से OTP आ जाएगा तो चलिए हमारे पास OTP आ चुका है और हमने यहाँ पर Enter कर लिया है इसके बाद Submit कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए मेरे पास Notification आ चुका है कि Your Order is Successful और मेरा जो Recharge है वो Successful हो चुका है इसी तरीके से आप अपना Postpaid Mobile भी Recharge कर सकते है अब यहाँ पर देखिए Electricity का Option है यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर से सबसे पहले आपको Electricity Board अपना Select करना है तो जैसे माल लीजे आपका उत्तरप्रदेश Power Corporation Limited है तो आप इससे Select करेंगे इसके बाद आप अपनी Account ID डालेंगे यह आपको आपके विजली के बिल में मिल जाएगा इसके बाद आप यहाँ पर से Promo Code देख सकते हैं और फिर Proceed to Pay Bill में क्लिक करके अपना विजली का बिल यहाँ पर से भर सकते हैं इसलिके साथ आप DTS Recharge कर सकते हैं सबसे पहले आप यहाँ पर अपना Operator चूज करेंगे उसके बाद अपना Register Mobile Number या फिर Consumer ID लास्ट माँ आप यहाँ पर से Amount डालेंगे कि आप कितने का अपना DTS Recharge करना चाहते हैं यहाँ पर से Browse Plan में क्लिक करके आप जो भी यहाँ पर से Plan चुनना चाहते हैं वो चुन सकते हैं इसके बाद आप यहाँ पर से College की फिर भर सकते हैं Metro के लिए Pay कर सकते हैं जिसके लिए भी आप यहाँ पर से Pay करना चाहते हैं वो उसके लिए Pay कर सकते हैं इसमें Pay करने का एक और तरीका है तो जैसे अगर आपको किसी को पे करना है तो आप पे पे क्लिक करेंगे आपने कई जगहों पर QR Code scanner आजकल देखा होगा उसे आप यहाँ पर से सिधे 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 स्कैन कर देंगे इसी तरीके से आप मोबाइल नंबर से भी यहाँ पर पे कर सकते हैं इसके साथ यहाँ पर से movie ticket book कर सकते हैं, bus ticket book कर सकते हैं, flight ticket book कर सकते हैं, train के लिए booking कर सकते हैं, hotel booking कर सकते हैं या फिर amusement park के लिए भी booking कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आपने जाना कि PTM से mobile recharge, bill payment और online booking कैसे करते हैं अगर आपको एक वीडियो पसंद आया है तो इसे like करें, साथ इस वीडियो को जादा से जादा share करें और हमें comment box में लिखकर बताएं कि आपको एक वीडियो कैसा लगा PTM से संबंधित और वीडियो को देखने के लिए आप इस वीडियो के last में जा सकते हैं इस वीडियो के description box में जा सकते हैं या फिर यहाँ पर top right side में आपको एक i button दिखेगा वहाँ पर अगर आप click करेंगे तो वहाँ पर से भी आप PTM के और वीडियो को देख सकते हैं इसी तरीके के और वीडियो जिन्दी में और फ्री में देखने के लिए आप teach me daily का YouTube चैनल अभी ज़रूर से subscribe कर ले subscribe button आपको इस वीडियो में कहीं पर मिल जाएगा इस वीडियो को देखने और share करने के लिए आप सभी का धन्यवाल